Welcome to our channel guys. तो आज हम आगे बात करेंगे अपने CSS के tutorial में आगे और जानेंगे चीज़ों को और सीखेंगे प्रैक्टिकली, ठीक है। तो और अगर आप कोई नए यूजर हैं जो कि पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारा का पूरा का पूरा जो playlist है वो एक्सेस कीजिए आप, और अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आएंगी और बेहतर कंटेंट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसमें आज हम लोग देखते हैं कि क्या सीखना है, ठीक है। ओके, तो हमने CSS में सेलेक्टर्स कर लिया था, हमने how to add कर लिया था, कैसे एक्सटर्नल इंटरनल और इनलाइन CSS ऐड करते हैं। आप जरूर देखिए, अगर कोई नहीं देखा है तो आपने ये सब वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। अब हम आगे बात करते हैं इसमें css comments के बारे में। देखो comments आसान है यार, comments होता क्या है। देखो css comments है किसी भी programming language में comments क्या होते हैं कि programming language में comments कोड को समझाने के लिए लिखा जाता है, ठीक है। और कमेंट से आपके कोड पर कोई असर नहीं पड़ता है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। देखो comments होता है, अगर सपोज कीजिए आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है उस कोड में, मतलब नहीं, तो comments क्या होता है कि किसी कोड को समझने के लिए हम comments का यूज करते हैं। सपोज कीजिए कि यहाँ पर जो लाइन लिखा हुआ है ना, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ये क्या करता है, तो ये CSS external CSS को ऐड कर देता है, राइट। तो अब ये लाइन मान लो कि कोई नया यूजर पढ़ेगा तो उसको समझ में नहीं आ रहा है, जिसने नहीं जानता हो जो CSS वो कैसे जानेगा कि ये क्या कर रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि इसमें comments यूज करने हैं। किसी भी programming language में comments होते हैं, ठीक है। और जनरली ऐसे करके जब आप लिखते हो, ठीक है, तो ये मल्टी लाइन comments हो जाता है, राइट। तो अब मैं क्या करूँगा, पहले तो आप ये जान लो कि HTML में जो comment होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, जो मैंने आपको दिया यहाँ पे। ऐसे मैं पहले तो लेस देन करूँगा, पहले फिर ये, फिर ये, और इस तरीके से जैसे आप करोगे तो आपका जो ये इतना दूर दिख रहा है ये comments होता है। अब इसके बीच आप लिखोगे कि लिंकिंग टू एक्सटर्नल CSS, ठीक है, तो ये होता है comments. अब इसका कोड पर आपका कोई असर नहीं पड़ेगा। सपोज कीजिए राइट क्लिक करके मैं ओपन विथ लाइव सर्वर करता हूँ तो आप देखना यहाँ पर देखो जो हम, हमने लिखा है यहाँ पे पहले से कि लिंकिंग टू एक्सटर्नल CSS, ये कुछ काम नहीं कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे कोई नहीं है। तो ये बस आपको समझने के लिए, ताकि आप देखो होता क्या है जब आप कोड लंबा लिख देते हो तो कई बार आपको उसको एडिट करने में या देखने में प्रॉब्लम होगी, ठीक है, कि कौन सा चीज़ कहाँ लिखा हुआ है। तो इसके लिए आप एक्सटर्नल सॉरी उसके लिए आप comments का यूज कर सकते हैं अपने programming language में, अपने कोडिंग करने के तरीके में, ठीक है। आप कहीं भी कोड कर रहे हो तो आपको ये प्रॉब्लम ना आए, आपने क्या लिखा है कौन सा लाइन, तो उसके लिए आप comments यूज करते हैं, राइट। तो आप ये लिख सकते हैं। अब मेन में जैसे हम बात कर रहे थे css comments की, तो देखो css comments को हम लोग कुछ इस तरीके से लिखते हैं। मैं आपको नोट्स में दिखाता हूँ कि ये हमारा सिंगल लाइन comment है और ये हमारा मल्टी लाइन comment है, ठीक है। तो ये हमारा CSS है और ये हमारा CSS का कोड है, ठीक है। और यहाँ पर हम एक लिखते हैं कि इस तरीके से अगर मैं लिख दूँ, ठीक है, तो देखो यहाँ पे लिखता हूँ कि this welcome is the class of paragraph, ठीक है, लेट से ये पैराग्राफ जो है, और इस तरीके से लिखूँ, उसके बाद इसको सेव करूँ तो ये क्या हो गया कि ये हमारा CSS है, CSS का कोड है और ये हमारा comment हो गया, ठीक है। तो अब ये comment क्या कर रहा है, इसके पे कोई खास असर नहीं पड़ रहा है। देखो जैसे मैं सेव कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखो कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा उसका जो लिखा हुआ। तो ये क्या कर रही है, कोड को आपको और हमको समझने के लिए बस comment का काम करता है कि हाँ हमने ये चीज़ लिखा है। सपोज कीजिए चार आपका 500 लाइन का कोड हो गया, 1000 लाइन का कोड हो गया, तो अब आप क्या करोगे, तो उसमें कहीं कहीं आप comments यूज करते हो ताकि आगे आपको प्रॉब्लम ना हो। तो अगर ऐसे लिख लिया तो सिंगल लाइन comment है, आपको स्टार लिखा लगाना होगा और ये अब इसके बीच जो भी आप लिखोगे, इस स्लैश और स्टार के बीच आप जो भी लिखोगे वो comment बनता जाएगा। अभी जो भी मैं लिखूंगा ये सब का सब comment हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही मैं इसको वापस से बंद करूंगा तब जाके अब अनकमेंट यहाँ से देखो चालू होगा, ठीक है। अब ये आपको कलर देखने को मिल रहा है, समझ रहा है। तो ये comments है, तो आपको करना कुछ नहीं है, स्लैश लगाना है और स्टार लगाना है, तो ये आपका comments हो जाएगा। तो comments क्या होता है, सिंपल सा होता है यार, comments होता कुछ नहीं है आपको और हमको समझने के लिए। कभी कभी कोड्स में हम कुछ लाइन लिखना चाहते हैं जिसका खास असर नहीं पड़ता है हमारे कोड पर, तो वो comment होता है। और इस तरीके से आप मल्टी लाइन comment या सिंगल लाइन comment कर सकते हैं। मल्टी लाइन में क्या होता है यार, ये सपोज कीजिए ये ढेर सारा ये लाइन जो है पूरा का पूरा लाइन को हमको comment करना है इतना दूर पूरा का, ठीक है। तो ऐसे जैसे ही आप इसको comment कर दोगे और यहाँ पे आओ, ये मल्टी लाइन comment हो गया, ठीक है। ढेर सारा लाइन को आपने comment किया, स्टार और स्लैश। अब इसको मैं सेव करूंगा तो जब ये comment हो गया तो ये CSS अब नहीं रहा, ठीक है। इसने आपका comment as a comment treat कर रहा है ब्राउजर। ये आप देखोगे तो इस पर जो CSS अप्लाई हुई थी वो हट जाएगी, राइट। क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि आपने इसको comment कर दिया। अब ये समझ रहा है CSS आपका कि ये comment लिखा हुआ है, कोई कोड नहीं लिखा हुआ है। तो इसलिए इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं, comment वाले वीडियो को आगे और पढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में। Till then good bye, take care. आप इस playlist को पूरा का पूरा एक्सेस कर लें और comment में कॉन्ग्रेचुलेशंस और आप जरूर शेयर कीजिए अगर आप इस playlist को एक्सेस करना है तो। Thank you so much, bye bye.